हेलो एवरीवन, यहाँ पर आज हम देखेंगे कि Switch Case क्या होता है। ओके, तो Switch Case को किस तरह से यूज़ करते हैं और Switch Case वर्क कैसे करता है, Switch Case का सिंटैक्स क्या होता है। ओके, तो वो देखेंगे हम लोग प्रैक्टिकली एग्जांपल करके, तो ज़्यादा अच्छे समझेगा कि Switch Case वर्क कैसे करता है। ओके, तो यहाँ पर मैंने एक सिंटैक्स लिख के रखा है Switch Case का। तो क्या लिखना होता है हमें, स्विच लिखना होता है। स्विच के अंदर हमें वैल्यू पास करना पड़ता है। ओके, तो वैल्यू कुछ भी हो सकता है, वो नंबर हो सकता है, स्ट्रिंग हो सकता है, कैरेक्टर हो सकता है, कुछ भी, एनीथिंग, बुलियन वैल्यू हो सकता है, कुछ भी, वैल्यू का मतलब कुछ भी हो सकता है। ओके, तो यहाँ पर केसेस डिक्लेयर करने होते हैं, जैसे case one, case two, case three, case four, फिर लास्ट में हमारा होता है डिफ़ॉल्ट। अगर ये सब केसेस में अगर तुम्हारा कंट्रोल नहीं गया तो कहाँ पे जाएगा, डिफ़ॉल्ट वाला केस हमारा रन होगा। और स्टेटमेंट यहाँ पर मीनिंग इसका क्या है कि कोई भी स्टेटमेंट हो सकता है। ओके, आप कुछ भी एडिशन करवा सकते हो, प्रिंट करवा सकते हो, एनीथिंग। ओके, तो ये केसेस होते हैं। ओके, मतलब वैल्यू अगर यहाँ पे मैंने एग्जांपल के तौर पे अगर माना तीन, ओके, स्विच तीन, अगर मैंने लिखा स्विच तीन तो ये डायरेक्टली केस थ्री में आ जाएगा कंट्रोल मेरा। ओके, अगर यहाँ पे मैंने लिखा स्विच वन तो ये डायरेक्टली केस वन एग्जीक्यूट हो जाएगा। अगर मैंने लिखा ऐसे ही यहाँ पर अगर केस फोर, ओके, तो डायरेक्टली ये केस फोर वाला पार्ट रन हो जाएगा। तो एग्जाम्पल के थ्रू समझते तो ज़्यादा अच्छे समझेगा कि किस तरह से वर्क होगा। ओके, तो सबसे पहले हम लोग लिखते हैं वॉइड मेन, वॉइड मेन लिखते हैं। ओके, वॉइड मेन क्योंकि हमारा मेन फंक्शन है, मेन फंक्शन के अंदर हम Switch Case एक बनाते हैं। ओके, Switch Case बनाने के लिए स्विच लिखना पड़ेगा और अंदर वैल्यू, वैल्यू में मैं दे देता हूँ तीन अभी के लिए। ओके, कोई भी वैल्यू दे सकते हो, मैंने तीन दे दिया। ओके, और यहाँ पे केसेस डिक्लेयर करता हूँ, केस वन कोलन, और स्टेटमेंट में मैं प्रिंट कर देता हूँ O N E one. Okay, अगर केस वन है तो O N E one print होना चाहिए। फिर केस टू बनाता हूँ मैं, case two. Okay, case two में मैं लिख देता हूँ print T W O. Okay, तो यहाँ पर अभी हम लोग कैलकुलेटर का भी एग्जांपल लेंगे आगे, लेकिन आपको बेसिक में बता रहा हूँ कि किस तरह से वर्क होता है। ओके, फिर केस थ्री में बनाता हूँ। ओके, ऐसे ही जाते रहेगा। ओके, केस थ्री में मैं लिख देता हूँ प्रिंट थ्री। ओके, इतना ही काफ़ी है। फिर उसके बाद मैं लास्ट में लिखता हूँ डिफ़ॉल्ट केस। अपना ये डिफ़ॉल्ट केस होता है, अगर कोई भी केस में नहीं गया तो डिफ़ॉल्ट केस में जाता है। ओके, डिफ़ॉल्ट केस में मैं लिख देता हूँ इनवैलिड इनपुट लिख देता हूँ। ओके, इनवैलिड इनपुट, आप यहाँ पे कुछ भी शो करवा सकते हो। ओके, लेकिन यहाँ पर एरर आ रहा है कि भाई बोल रहा है कि the case shouldn't complete normally. आप कोई भी केस को नॉर्मली कंप्लीट नहीं कर सकते, केस के नीचे आपको ब्रेक स्टेटमेंट लिखना पड़ेगा। ओके, हर केस के नीचे आपको ब्रेक स्टेटमेंट लिखना पड़ेगा। ब्रेक से क्या होगा, अगर एक केस वन रन होता है तो उसके बाद क्या होगा, ब्रेक हो जाएगा, मतलब आगे केस टू केस थ्री में नहीं जाएगा। अगर केस टू रन होता है, अगर डायरेक्टली केस टू रन होता है तो उसके आगे के केसेस रन नहीं होना चाहिए, उसके लिए हमें ब्रेक स्टेटमेंट यहाँ पे नीचे लगाना पड़ता है हर केस के नीचे। ओके, हर केस के नीचे हम क्या करेंगे, ब्रेक स्टेटमेंट लगा देंगे, ब्रेक। ओके, ब्रेक से क्या होगा, आगे के पार्ट एग्जीक्यूट नहीं होते। तो अभी क्या हो रहा है यहाँ पर, स्विच थ्री, तो डायरेक्टली ये थ्री वाला रन हो जाएगा, फिर उसके बाद ब्रेक हो जाएगा। तो मैं रन करके देखता हूँ यहाँ पे क्या प्रिंट होना चाहिए, हमें थ्री प्रिंट होना चाहिए। ओके, तो यहाँ पे थ्री प्रिंट हुआ। तो अभी यहाँ पर थ्री मैंने लिखा है तो इसको वैल्यू में लिख देता हूँ, मान लो वैल्यू, ओके। और वैल्यू एक वेरिएबल है, उसको डिक्लेयर कर देता हूँ ऊपर इंट वैल्यू, और वैल्यू में तीन दे देता हूँ। सेम चीज़ वैल्यू में मैंने तीन दे दिया तो यहाँ पर तीन आएगा, तो स्विच तीन, केस तीन में ये पार्ट मेरा एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो रन करूँगा तो सेम आउटपुट आएगा, थ्री आएगा यहाँ पर, ओके। तो यहाँ पे वैल्यू का मैं वैल्यू चेंज करता हूँ, वन देता हूँ, ओके। तो वन दिया तो केस वन रन होगा, okay, print O N E one, okay. आगे के केसेस में नहीं गया क्योंकि वो ब्रेक हो जाता है उसके बाद तुरंत। अगर यहाँ पे केस वन टू थ्री है, ओके, तो अगर मैंने यहाँ पे केस फोर दे दिया तो अगर वैल्यू फोर दे दिया तो केस फोर तो है ही नहीं हमारे पास, तो डायरेक्टली वो क्या करेगा, डिफ़ॉल्ट केस में जाएगा। और डिफ़ॉल्ट में क्या रन होगा हमें, इनवैलिड इनपुट रन हो जाएगा हमें, ओके। तो इस तरह से Switch Case काम करता है अपना, ओके। तो अभी मैं क्या करता हूँ, एक कैलकुलेटर का एग्जांपल लेता हूँ, एकदम सिंपल। तो कैलकुलेटर के एग्जांपल के लिए हमें क्या चाहिए रहता है, दो नंबर चाहिए रहता है, ओके। एक ए ले लेता हूँ मैं दस और इंट एक ले लेता हूँ बी इक्वल टू टेन और ट्वेंटी, ओके। दो नंबर ले लिया मैंने और इसको कट कर देता हूँ, जगह कम है थोड़ा, ओके। हाँ, कट कर दिया, दो वैल्यू लिया, ये दोनों को हमें एडिशन करना है, सब्ट्रैक्शन करना है, वो सब करना है, ओके। तो मैं यहाँ पे एक वेरिएबल लेता हूँ, वेर ऑपरेटर नाम दे देता हूँ उसका, ऑपरेटर, ओके, इक्वल टू मैं दे देता हूँ प्लस अभी के लिए, ओके, ये प्लस देता हूँ और इस ऑपरेटर को मैं पास करूँगा इसके अंदर, वैल्यू के अंदर, ओके। तो यहाँ पे प्लस आएगा। अभी केस यहाँ पे वन टू थ्री इस बार नहीं रहेगा क्योंकि यहाँ पर अभी जो ऑपरेटर है आपका वो क्या है, स्ट्रिंग टाइप का है, डबल कोट्स है, तो मतलब स्ट्रिंग है ये। इसको क्लिक करता हूँ, देखो मैं यहाँ पे तो क्या आ रहा है, ऑपरेटर किस टाइप का आ रहा है, स्ट्रिंग टाइप का आ रहा है, ओके। तो अभी जो भी केसेस होंगे वो स्ट्रिंग टाइप के यहाँ पर होना चाहिए हमें, ओके। तो मैं क्या करूँगा, स्ट्रिंग टाइप का केसेस बना दूंगा, एक प्लस बना देता है स्ट्रिंग में और एक मैं बना देता हूँ माइनस में इस, ओके, केस बना देता हूँ, एक स्ट्रिंग में केस बना देता हूँ मल्टीप्लाई, ओके, और एक और बना लेते हैं केस डिवाइड का, ओके। चार ठीक है, बाकी आप बना लेना अपने मन से। तो एक केस में डिवाइड का बना लेता हूँ, ओके, डिवाइड स्ट्रिंग का। तो अभी क्या होना चाहिए यहाँ पर, ऑपरेटर में जैसे ही प्लस आता है तो मुझे प्रिंट क्या होना चाहिए, दोनों का सम प्रिंट होना चाहिए, ए प्लस बी का। तो मैं लिख दूंगा ए प्लस बी यहाँ पर प्रिंट होके आ जाए। तो रन करूँगा तो देखो क्या होगा, ये प्लस ऑपरेटर में गया और ऑपरेटर में यहाँ पे प्लस आया तो प्लस वाले केस में स्विच हो गया, तो ए प्लस बी जुड़ के यहाँ पे थर्टी आ गया, ओके। तो उसी तरह से माइनस के लिए क्या करना है, ए माइनस बी, ओके। तो ए माइनस बी प्रिंट हो जाएगा। यहाँ पे जब मैं माइनस पास करूँगा तो, तो रन करता है इसको मैं, तो रन किया तो माइनस टेन आया, क्योंकि टेन माइनस ट्वेंटी क्या होता है, माइनस टेन, ओके।
सो अभी मल्टीप्लाई का भी कर लेते हैं और डिवाइड का भी कर लेते हैं। A multiply B and divide में मैं लिख देता हूँ A divide by B. Okay, so अभी यहाँ पे मल्टीप्लाई पास करके देखता हूँ तो क्या आना चाहिए, ten into twenty two hundred आ गया टू हंड्रेड। फिर अभी डिवाइड भी पास करके यहाँ पे देख लेता हूँ मैं। ओके, तो डिवाइड किया, रन करता हूँ, जैसे रन किया तो फिर टेन डिवाइड बाय ट्वेंटी कितना होता है, जीरो पॉइंट फाइव, जो कि यहाँ पर प्रिंट हो रहा है। अभी आ, कुछ और ही मैं ऑपरेटर दे देता हूँ, जैसे एंड देता हूँ, एंड का तो केस है ही नहीं हमारे पास, तो डायरेक्टली जाएगा डिफ़ॉल्ट में, तो इनवैलिड इनपुट यहाँ पर शो होगा हमें। ओके, तो Switch Case इस तरह से यूज़ करना है आपको। ओके, तो काफ़ी इजी एग्जांपल मैंने लिया है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें दोस्तों में, और मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में जहाँ पर हम लोग देखेंगे कि इंक्रीमेंट ऑपरेटर, डिक्रीमेंट ऑपरेटर क्या होता है, किस तरह से उसका प्रैक्टिकली एग्जांपल होगा वो भी हम लोग देखेंगे। ओके।